नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि D3 Extra Capsule का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है D3 Extra Capsule को कैसे लेना चाहिए और D3 Extra Capsule की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि D3 Extra Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए D3 Extra एक ब्रैंड नेम है D3 Extra Capsule के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन कॉलेकलसिफेरोल 60,000 इंटनाशनल यूनित होता है विटामिन D3 को कॉलेकलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है D3 Extra Capsule का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्डियां कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हल्की सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोडों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा ओस्टियो मालेसिया होने पर ओस्टियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्टर D3 एक्स्ट्रा कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेडी मेडी हो जाती है और ओस्चियो मालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्टर D3 एक्स्ट्रा कैपसूल को लेने की सला दे सकते हैं। मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती हैं। D3 एक्स्ट्रा कैपसूल को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में D3 एक्स्ट्रा कैपसूल की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को D3 एक्स्ट्रा कैपसूल को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है। तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। ज्यादा दोज में D3 Extra Capsule को लेने की वज़़ से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है। शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है। अब हम डिसकस करेंगे की D3 Extra Capsule को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। D3 Extra Capsule को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और आच सब्ताह तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। D3 Extra Capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको D3 Extra Capsule को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की D3 Extra Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। D3 Extra Capsule को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाच करवाते हैं, तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन D को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तंपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए D3 Extra Capsule को लेना recommended नहीं है. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका D3 Extra Capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.